Hello learners, welcome to channel. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे law of Demand क्या होता है, क्या है मीनिंग, क्या है डेफिनेशन, क्या है अजम्पशंस law of Demand के और इंपॉर्टेंट फीचर्स क्या हैं law of Demand के, वो हम इस वीडियो में देखेंगे। तो अब सपोज करिए कि हंड्रेड रुपीज़ पर केजी आप जो है एप्पल परचेज करते हैं, सौ रुपये में एक किलो आप एप्पल परचेज करते हैं और एप्पल की प्राइस अचानक से बढ़ा दी जाती है। अब आपको वो जो वन फिफ्टी रुपीज़ या टू हंड्रेड रुपीज़ पर केजी जो है एप्पल आपको मिल रहा है। तो अब क्या होगा, आपकी जो क्वांटिटी डिमांडेड है, जो पहले सौ रुपये में आप एक केजी डिमांड करते थे एप्पल, सौ रुपये में एक किलो एप्पल परचेज करते थे, अब क्या होगा दो सौ रुपये पे अब आप करेंगे आपकी क्वांटिटी डिमांड क्या हो जाएगी, ऑटोमेटिक कम हो जाएगी। यानी कि ह्यूमन बिहेवियर है कि अगर किसी भी चीज़ की प्राइस बढ़ा दी जाती है तो आप उसकी डिमांड क्या करते हैं, कम कर देते हैं। तो अब आप दो सौ रुपये में हो सकता है कि आप आधा किलो एप्पल ही परचेज करेंगे, सौ रुपये में आधा किलो लेके आप घर चले जाएंगे। वहीं पे सपोज करें कि सौ रुपये के जी पर के जी जो है आप एप्पल परचेज करते थे और उसकी प्राइस को घटा दी जाती है और पचास रुपये पर के जी जो है आपको एप्पल मिलने लगता है। तो अब क्या होगा, आपकी क्वांटिटी डिमांड बढ़ जाएगी। यानी कि अब क्या करेंगे आप कि अब सौ रुपये में आप दो किलो एप्पल लेके घर जाएंगे। क्यों? क्योंकि उसकी प्राइस क्या होगी, कम हो गई थी। यहाँ पे आपकी क्वांटिटी डिमांडेड क्या होगी, बढ़ गई। यानी कि आपने अब पहले सौ रुपये में एक किलो लेते थे, प्राइस घटी तो अब सौ रुपये में दो किलो घर लेके जा रहे हैं। वहीं पे जब प्राइस बढ़ गई थी तो उस केस में क्या हुआ था, तो आपकी क्वांटिटी डिमांडेड घट गई थी। यानी कि जब प्राइस बढ़ी तो आपने क्या किया कि सौ रुपये में अब आधा किलो ही घर लेके जा रहे हैं। तो यही क्या होता है, law of Demand होता है। यानी कि अगर किसी प्रोडक्ट की प्राइस जो है बढ़ जाती है तो उसकी डिमांड जो है वो कम हो जाती है। वहीं पे अगर किसी प्रोडक्ट की प्राइस घट जाती है तो उसकी डिमांड बढ़ जाती है। Okay, that is law of demand. तो यही चीज़ क्या होता है, law of Demand प्राइस और क्वांटिटी डिमांडेड के बीच में रिलेशनशिप को शो करता है। It explain the relationship between price and quantity demanded of a commodity. यानी कि किसी भी प्रोडक्ट की डिमांड क्या होगी और प्राइस का उस पर क्या इंपैक्ट पड़ता है, प्राइस की वजह से कमोडिटी के डिमांड पे क्या इंपैक्ट पड़ता है, उसके बीच के रिलेशनशिप को ही क्या शो करता है, law of Demand शो करता है। तो अगर हम इस बात की डेफिनेशन की बात करें कि law of Demand की डेफिनेशन क्या हो सकती है, तो keeping other factor that affect demand constant, यानी कि वो फैक्टर्स जो प्राइस के अलावा वो फैक्टर्स जो डिमांड को अफेक्ट करते हैं उन सभी फैक्टर्स को हम कांस्टेंट रखें। सपोज करें कि इनकम है, टेस्ट एंड प्रेफरेंस है, कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स हैं, सब्सटीट्यूट गुड्स की प्राइस है, उनकी अवेलेबिलिटी है, ये सारे फैक्टर्स जो डिमांड को अफेक्ट करते हैं किसी भी प्रोडक्ट के, उसको हम कांस्टेंट रखें प्राइस के अलावा। तो a fall in price of a product leads to increase in quantity demanded, यानी कि किसी भी प्रोडक्ट के प्राइस में अगर डिक्रीज होता है, यानी कि उसकी प्राइस गिरती है, तो उसकी क्वांटिटी डिमांड क्या होगी उस प्रोडक्ट की, इंक्रीज करेगी। And a rise in price leads to decrease in quantity demanded for the product, और अगर प्राइस बढ़ती है किसी प्रोडक्ट की तो उस प्रोडक्ट की क्वांटिटी डिमांड क्या होगी, डिक्रीज होगी। यही law of Demand का डेफिनेशन है। Keeping other factor that affect demand constant, a fall in price of a product leads to increase in quantity demanded and a rise in price leads to decrease in quantity demanded for the product. अगर आप इसी को देखें तो when the price goes up, यानी कि किसी प्रोडक्ट का जब प्राइस ऊपर जाता है यानी कि बढ़ता है, प्राइस इंक्रीज होती है, तो डिमांड क्या होगी, क्वांटिटी डिमांडेड गोज डाउन, उसकी क्वांटिटी डिमांड क्या होगी, वो नीचे हो जाएगी, यानी कि कम डिमांड करने लगेंगे लोग। क्यों? क्योंकि उसकी प्राइस बढ़ गई।
वहीं पे when the price goes down, यानी कि किसी प्रोडक्ट की प्राइस डिक्रीज होती है तो उस केस में क्या होता है कि उस प्रोडक्ट की Demand क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। ये आप जनरली आप ऑब्जर्व भी करते हो कि किसी प्रोडक्ट की प्राइस बढ़ती है तो उसकी Demand कम हो जाती है और किसी प्रोडक्ट की प्राइस कम होती है तो उसकी Demand बढ़ जाती है। जैसे कि आप ओनियन के केस में देखते होंगे, अक्सर जो है प्याज जो है महँगा हो जाता है तो उस केस में उसकी Demand क्या होती है, कम हो जाती है। आप जहाँ पे दो दो तीन तीन के जी पर के, के जी जो है आप ओनियन घर लेके आते हैं, वहीं पर जब उसकी प्राइस इंक्रीज होती है सौ डेढ़ सौ रुपये किलो हो जाता है तो वहाँ पर आपकी Demand कम हो जाती है, आप हाफ के जी या एक के जी लेके काम चलाते हैं। तो यही चीज़ क्या है, law of Demand है कि किसी प्रोडक्ट की प्राइस बढ़ती है तो उसकी Demand कम हो जाएगी और किसी प्रोडक्ट की प्राइस घटती है तो उसकी Demand ज़्यादा हो जाएगी। That is law of demand. तो होप आपको समझ में आएगा कि law of Demand की डेफिनेशन क्या है कि keeping other factor that affect demand constant, a fall in price of a product leads to increase in quantity demanded and a rise in price leads to decrease in quantity demanded for the product. अब हम बात कर लें अजम्पशन क्या है law of Demand के अजम्पशन, यानी कि कुछ अज्यूम करके हम ये law of Demand जो स्टेटमेंट दिया कि प्राइस घटेगी तो Demand बढ़ेगी, प्राइस बढ़ेगी तो Demand घटेगी, ये कुछ अज्यूम करके दिया गया। तो वो क्या अजम्पशन है, पहला income of the consumer is constant, जैसा कि हमने बताया कि कीपिंग अदर फैक्टर कांस्टेंट, तो इनकम जो है कंज्यूमर की वो कांस्टेंट है, वो इनकम घट या बढ़ नहीं रही है, तब वो law of Demand वहाँ पे सक्सेसफुल होगा। दूसरा, there is no change in availability and price of the related commodities, यानी कि जो प्रोडक्ट आप परचेज कर रहे हैं उस जो उसका जो रिलेटेड कमोडिटी यानी कि कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स हैं या सब्सटीट्यूट गुड्स हैं, उनके प्राइस में और उनकी अवेलेबिलिटी में कोई भी चेंज नहीं हो रहा है, तब law of Demand वहाँ पे सक्सेसफुल होगा, यानी कि एप्लीकेबल होगा। There are no expectations of the consumer about change in future price and income, यानी कि कंज्यूमर ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहा है कि फ्यूचर में उसकी प्राइस या फिर फ्यूचर में उसका इनकम जो है चेंज होगा, बढ़ेगा या घटेगा, ये एक्सपेक्टेशन कंज्यूमर नहीं कर रहा है। Consume consumers taste and preference remain the same, जो कस्टमर का कंज्यूमर का टेस्ट और प्रेफरेंस है वो भी सेम रहता है, उसमें भी कोई चेंज नहीं होता है। और there is no change in the population and its structure, यानी कि पॉपुलेशन में भी कोई चेंज नहीं हो रहा, उसके स्ट्रक्चर में भी कोई चेंज नहीं हो रहा है। ये अजम्पशन है law of Demand के, यानी कि जब हम law of Demand में कहते हैं कि प्राइस बढ़ेगी तो Demand घटेगी, प्राइस प्राइस घटेगी तो Demand बढ़ेगी, ये तभी सक्सेसफुल होगा, तभी एप्लीकेबल होगा जब ये चीज़ें अजम्पशन जो हमने ली हैं वो सही होंगी, यानी कि इनकम चेंज नहीं हो रहा होगा, रिलेटेड गुड्स के प्राइस में अवेलेबिलिटी में कोई चेंज नहीं हो रहा होगा, एक्सपेक्टेशन हम यही नहीं कर रहे होंगे कि हमारे आगे चल के प्राइस बढ़ जाएगी या घट जाएगी, इनकम हमारी चेंज हो जाएगी, और कस्टमर के टेस्ट और प्रेफरेंस में भी कोई चेंज नहीं आ रहा, पॉपुलेशन में भी कोई चेंज नहीं हो रहा, तो ये law of Demand जो है वो यहाँ पे एप्लीकेबल होगा। अब हम बात कर लें इंपॉर्टेंट फीचर्स क्या है law of Demand के। तो आपने law of Demand के डेफिनेशन देखी, मीनिंग देखी, अजम्पशंस देखे, उसके बेसिस पे आप जो है इंपॉर्टेंट फीचर्स वो आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो पहला आपने इंपॉर्टेंट फीचर देखा कि there is an inverse relationship between price and quantity demanded, यानी कि प्राइस और रिलेशन और क्वांटिटी डिमांडेड के बीच में अपोजिट रिलेशन होता है, यानी कि अगर प्राइस बढ़ेगी तो Demand घटेगी, अगर प्राइस घटेगी तो Demand बढ़ेगी, यानी कि दोनों उल्टा चलते थे। There is a inverse relationship between price and quantity demanded of a product. दूसरा फीचर आपने देखा कि price is an independent variable and demand is dependent variable. Price और क्वांटिटी डिमांडेड के बीच में रिलेशनशिप शो करता है law of demand. प्राइस भी वेरिएबल है और Demand भी वेरिएबल है, यानी कि वो चेंज होते हैं। तो लेकिन प्राइस जो है वो क्वांटिटी डिमांडेड पे डिपेंड नहीं है, ओके, लेकिन Demand जो है वो क्वांटिटी डिमांडेड जो है किसी भी प्रोडक्ट का वो किस पे डिपेंड है, प्राइस पे डिपेंड है। यानी कि अगर प्राइस में कोई भी चेंज होता है तो उसकी वजह से Demand में भी कोई चेंज होता है, लेकिन अगर क्वांटिटी डिमांडेड में कोई चेंज होता है तो उसकी वजह से प्राइस में कोई चेंज नहीं होगा। प्राइस में चेंज होने की वजह से क्वांटिटी डिमांडेड में चेंज होता है। That is why price is independent and demand is dependent. तो Demand किस पे डिपेंड करता है, प्राइस पे डिपेंड करता है law of Demand में। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट फीचर आपने जो नोटिस की कि it is only a qualitative statement. ये जो है क्वालिटेटिव स्टेटमेंट है law of demand. It does not indicate the quantitative change in price and demand. ये क्वांटिटेटिव चेंज जो है प्राइस और Demand में शो नहीं करता, ये क्वालिटेटिव स्टेटमेंट है। और next, generally the demand curve slopes downward from left to right. Generally जो Demand Curve है, यानी कि जब आप इसको ग्राफिकली प्रेजेंट करते हैं तो जो Demand Curve आता है वो नॉर्मली जो है वो डाउनवर्ड स्लोप करता है, डाउनवर्ड आता है लेफ्ट से राइट की तरफ। आप जैसा कि ग्राफ में देख रहे होंगे ये डाउनवर्ड स्लोप करता है लेफ्ट से राइट की तरफ, ये डाउन Demand Curve कहता है। इस Topic को भी हम डिस्कस करेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। तो होप कि आपको law of Demand समझ में आया होगा कि जब भी फॉल इन प्राइस होता है, यानी कि प्राइस डिक्रीज करती है तो Demand इंक्रीज करती है किसी प्रोडक्ट के, और किसी भी प्रोडक्ट की प्राइस इंक्रीज करती है तो उस प्रोडक्ट की Demand डिक्रीज करेगी। There is inverse relationship between price and quantity demanded, keeping other factor constant that affect the demand. यानी कि उन सभी फैक्टर्स को कांस्टेंट जो Demand को अफेक्ट करते हैं, तो प्राइस और क्वांटिटी डिमांडेड के बीच में क्या है, इनवर्स रिलेशनशिप है। प्राइस बढ़ेगी Demand घटेगी, प्राइस घटेगी Demand बढ़ेगी। तो wish you all the best, keep watching, subscribe the channel for more videos. Thank you.